आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हेलो, इसको जो हमसे बूचा गई Among the following, the number of aromatic compound तो हमें बताना है कि number of aromatic compound क्या है, कितने aromatic हैं को हमें बताना है तो सबसे पहले हम देखेंगी, कि aromatic condition क्या होते है aromatic condition होती है, WORST condition होती है फ्र्श्ट कंदिशन एक हो ङॉय वह मतलब उसकास О CR, Z मतलब यह साइकलिक हो, प्र प्लेल होना चेह और third condition क्या है कि उसमें वो 4n plus 2 pi electron का rule follow करना चाहिए मतलगी अगर n equal to 0 करें तो उसमें 2 pi electron होनी चाहिए अगर n equal to 1 put करें तो उसमें 6 pi electron होनी चाहिए अगर n equal to 2 put करें तो उसमें 10 pi electron होनी चाहिए अगर n equal to 3 put करें तो उसमें 14 pi electron होनी चाहिए तो अगर हमारा molecule कोई compound ये तीनों कंडिशन से डिशा कर रहा है तो हम बोल सकते कि वो aromatic है तो हमारा first compound जो दे रहा है तो इसमें सब काइटम है जो कि double bonded है सब carbon atom के पास एक double bond है तो सबसे फेल उसके hybridization में एक sub carbon atom की एक double bond लगा हुआ है तो दो single bond है एक hydrogen से एक carbon से तो हमारा first rule set aside कर रहा है और इसका conjugation कैसा होगा conjugation यहां पर हमारे यहां पर यहां पर आएगा यहां पर आ सकता है यह double bond हो सकता है यह double bond हो यह shift हो सकता है और इसका regionist structure कैसा हो जाएगा वो नीचे बनाते हैं यहां पे यह हमारा double bond इसका structure कुछ ऐसा हो जाएगा तो यह conjugation भी शो करता है तो इसे हम बोल सब्सकते हैं कि यहां पे यह हमारा second rule भी सेटी से करता है और इसमें pi electron कितने हैं यहां पे 4 pi bond है तो 1 pi bond है 2 pi electron होते हैं तो इसमें 8 pi electron है तो हमारे यहां पे third rule full connects 2 सिर्क यह 10 pi electron होने चे तो मतलए हमारा third rule follow नहीं करता है तो इसे बोल सकते हैं कि हमारा aromatic नहीं है तो हमारा first compound aromatic नहीं है तो second compound में देखें यहां पे यह वाले 2 carbon atom तो pi bonded हैं तो यह तो हमारे sp2 हो गए और यहां पे जो हमारा third है यहां पे एक negative charge है तो इस वज़े से जो हमारा hybridization होगी इस पताले carbon atom की वो sp3 होगी sp1 p2 और इस वज़े p3 तो इसकी hybridization sp3 होगी बट क्योंकि यह हमारा जो negative charge है वो resonance में जा रहा है तो उस वज़े से हम बोल सकते हैं कि जो हमारी fully sp3 नहीं होगा बल्कि हमारा resonance की वज़े से resonate कर रहा है तो इसको हम partially यह वाले को हम partially बोल्ज रगते हैं कि यह हमारा जो sp2 होगा तो यह fully sp3 नहीं होने की वज़े partially sp2 है तो इस वज़े से हमारा first rule set is से कर रहा है और इसमें conjugation भी हो रही है तो इस वज़े से हमारा second rule भी set is से कर रहा है और इसमें pi electron केते हैं pi bond के वाज़े से 2 और pi negative charge के लिए 2 तो इसमें 4 pi electron है बट हमारे rule third rule को follow करने के लिए 2 यह 6 होने चाहिए pi electron तो इस वज़े से हमारा second second b जो है वो reanimatic नहीं है अब हम third के देखे third में हमारे पास यहां पर positive charge है तो positive charge वाले यहां दोनों की तो हमान same second वाले sp2 होगी और इस third carbon की हमारी hybridization क्या होगी यह positive charge की वज़े से जो हमारा यहां पर इसकी hybridization b sp1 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 p2 इसकी hybridization sp2 होगी तो यह भी हमारा sp2 है sp2 होगे तो हमारा first rule satisfied हो रहा है second conjugation भी हो रही है यहां पर double on shift हो जाएगा और इसका resonance structure कैसा होगा इसका resonance structure हो जाएगा कुछ ऐसा यहां पर pi bond आ गया और यहां पर positive charge आ गया तो यहां पर resonance भी हो रहा है तो इसे होगे कि हमारा second है third है और awakening है अब हम fourth में देखते है fourth में हम देख स्टक्चर में आपे pipe like no presentar नहीं तो इसे आप custard नहीं होगे सब्सक्राइब पी इसकी पास ved kg Upraigationale fica sp1 P2 P3 तो इसके hybridization होगी SP3 तो SP3 हो गई तो मतलब यह हमारा प्लेनर नहीं है तो हमारा 1st rule ही satisfy नहीं का रहा है तो इसे हम बोल सकते हैं कि हमारा जो 4th है वो aromatic नहीं है अब हम 5th में देखे 5th में लेखे तो यह बाकी सब इस वाले कार्बन को छोड़ के बाकी सब बाकी सब तो बाकी सब हमारे SP2 है बड़ यहाँ पोजिट चार्ज है तो हमने भी यहाँ पे देखा था पोजिट चार्ज में भी यहाँ पर ही होती है तो हमारा 1st rule अब इसमें हम अगर तो resonance structure हमारा कैसा होगा जो हमारा यह pi bond है यहाँ shift कर सकता है यह वाला यहाँ shift कर सकता है तो इसका structure हमारा कैसा बन जाएगा इसका structure हमारा हो जाएगा कुछ ऐसा यहाँ पे हमारा इसका structure बाना लें जो हमारा यह था pi bond यहाँ आ गया 1 po value यहाँ आ गया positive यहाँ आ गया वाज़े से हमारा यह 3rd rule भी 75 कर रहा है 1st तो इसे हम बोल सकते हैं कि हमारा यह aromatic है अब हम इसमें देखते हैं इस वाले compound में इस वाले compound में देखें यहाँ पर यह हमारा यहाँ पर यह cyclic तो है और साथ ही यहाँ सब-carbon की यहाँ पर pie bonded है यहाँ पर SP2 होगी और positive charge है इसकी SP2 होगी तो यह 1st rule satisfied कर रहा है और conjugation जहाँ पर भी यह conjugation दीखा सकता है यह pi bond यह shift होगय इसका resume structure हमारा कैसा हो जाएगा इसका resume structure हमारा कुछ हैसा हो जाएगा जो हमारा यह pi bond यहाँ आगया तो हमारा 3rd rule follow नहीं कर रहा तो यह हमारा 3rd rule follow नहीं कर रहा तो यह हमारा यह partially यह भी SP2 होगा, तो इस वज़े से हमको इसको भी बोल सतते हैं कि यह partially SP2 वज़े से यह हमारा cyclic planar है, और इसमें conjugation भी होगी, यह negative charge होगी है, यहाँ पे shift हो जाएगा, और यह pipe bond यहाँ पे, और यह pipe bond जो है, यहाँ पे चला जाएगा, और इसका resonance structure कैसा हो जाएगा, इसका resonance structure हमारा हो जाएगा, यहाँ पे, जो हमारा negative charge था, इसकी वज़े से हमारा यह pipe bond यहाँ पे आ गया, negative charge यहाँ आ गया, वज़े से pi electron किते हो जाएगे, 2, 4, 6, 6 pi electron होगे, तो हमारा third role भी follow कर रहा है, तो इस वज़े से हम बोल सकते हैं कि हमारा यह, जो है, yellow compound aromatic है, अब इस compound में देखें, इस compound में हम देख रहे हैं कि यह दो structure है, जो दोनो sp3 है, क्योंकि यहाँ पे double bond नहीं है, तो यह हमारा sp3 है, तो इसे हम बोल सकते कि हमारे planar नहीं है, तो यह हमारा first rule भी follow नहीं कर रहे है, तो सीधा बोल सकते हैं कि हमारा aromatic नहीं है, तो इस compound में देखें, इस compound में हम देखेंगी, यह पे जो सारे हमारे carbon atom में है, वो double bonded है, तो इसे हम बोल सकते हैं कि हमारा sarciclic planar है और अगर हम इसमें resonance यो करें, तो यह हमारा resonance भी शो कर सकता है, यह हमारा resonance के शो करेगा, यह जो हमारा pi bond है, जो हमारा यहाँ पर shift हो सकता है, यह pi bond यहाँ shift हो जाएगा, यह वाला pi bond हमारा, अगर चाहे तो यहाँ shift हो सकता है, यह शिफ्ट हो जाएगा, यह पाइबॉन, यह शिफ्ट हो जाएगा, यह पाइबॉन, यह जो हमारा यहाँ शिफ्ट हो जाएगा तो हमारा इसका रेजन श्रक्चर गैसा हो जाएगा, रीचे देखते हम इसका structure हो जाएगा हमारा कुछ यहाँ पे हमारा एक बेंजीन यहाँ पे एक और और यहाँ पे एक और बेंजीन का structure ठीक है तो हमारा क्या था कॉन सब बंड कहा ट्रांसरो रहा था जो यह हमारा यहाँ structure हो रहा था यहाँ structure हो रहा था यह वाला bond हमारा यहाँ structure हो गया था यह यहाँ चला गया था यह यहाँ आ गया था और यह दो पाइगोंड यहाँ पे थे तो हमारा यहाँ पे resonance भी हो रहा है तो इसे हम देख सकते हैं कि हमारा यहांपर resonance भी है तो इसे हम Boring stay कर रहा है और यहांपर हमारे πाय ले क्यतने है चाहँ है 246 Local ро ₹ 거는 ibar in data और यहांभ लेक्रो 방 लेक्रोन न तो 14 पाय लेक्रोन है तो हमारा यह 3rd rule भी set is a universe कर रहा है । इसेहां आगणा County, कि आए यह थर्ड भी, यह हमारा 3rd rule turn- Aurora तो हमारा अंसरो करें तो यह हमारे अरोमेटिक है, तो मैं अशा करतो है कि आप का मका संप्स्थ पाएंगे, धन्यवाद क्लासिक स्टूल से लेके, मीइन ऐड़ान्स्क के लेवल तक, तस मिलियन से जाधा स्ट्डिञेंट्स का फरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटनेट आप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स 8444 पर